पकी सब ठीक बस चल रहा है पकी सब ठीक बस चल रहा है दोस्तों बजन कम करने का सपना तो सभी का होता है बहुत से फिल्म स्टार्स ने सौ किलो से लेकर के पचास किलो तक का सफर के किया है लेकिन कैसे कर लेते हैं ये इतना हम इसी बात से निरास हो जाते हैं कि वो सेलिवेटी हैं कुछ भी कर सकते हैं और हम नहीं कर पाएंगे बजन कम होना इतना आसान खोड़ी ना है बट हाँ मैं आपको बता दूँ ये आसान तो नहीं है लेकिन इंपॉसिबल भी नहीं है इसके लिए किसी भी प्रकार के पैसे की आवशक्ता नहीं होती कि आपको बड़े बड़े ट्रेनर हायर करने पड़ेंगे कुछ महंगा खाना पड़ेगा नहीं यहां सिर्फ अंतर होता है सही नौलेज का सही डारेक्शन का और वो डारेक्शन हम आपको देंगे क्योंकि कुछ ऐसी गलत आदिते होती है जिनकी वयसे हमारा बजन बढ़ता जाता है कुछ ऐसी बीमारियां है जिनकी बज़ेसे भी हमारा बजन बढ़ता जाता है या यू कहूं कि हमारा बजन बढ़ने की वयसे ब्लड प्रेशर की समझ्चा, डाइबिटीज की समझ्चा, टीसी ओडियों और कई ऐसी बीमारियां हैं जो हमें बहुत लंबे समय तक परिशान कर सकती हैं लेकिन इसको कम कैसे करें बजन को और बीमारियों के साइड एफेक्ट से कैसे बचें इसके लिए सिंपल सा डारेक्शन होता है, यह आपको क्या एक्साइज में करना है अगर वॉक करना है, तो कितनी स्पीड में चलना है, उसकी स्पीड क्या होगी आपके पैरों की हातों की मुमेंट क्या होगी कौन सी एक्सरसाइज आपके लिए बेनिफिट देने वाली है डाइट में ऐसा क्या ले जो आपके वजन को कम करने के साथ साथ आपको हेल्दी बॉडी दे, आपको निट्रिशन दे और ऐसी क्या आईरवेदिक हाप्स हैं जो फैट कटर के रूप में काम करती है वजन कम करने के लिए तो कई प्रकार की मेडिशन्स हैं और बजन कम करना वाटर वेट कम करना भी हो सकता है बजन कम करना आपका फैट लॉस भी हो सकता है लेकिन यहां जो बजन कम करना है जो एक्चुल में आपको अच्छी बॉड़ी देगा वो आपका मसल मास बढ़ाना यहनि बॉड़ी में प्रोटीन्स को अच्छे तरीके से यूज करना और फैट को कम करना है जो एक्चुली में आपको एक हेल्दी शरीर प्रदान करता है झाल झाल